असलाम उन्हालेकूम मैं चानाद वालकम करता हूँ इलेक्रिकल फंक्शन्स यूट्यूब चैनल में फ्रेंड मेरे पास हायर डिफ्रीजर इंवर्टर डिफ्रीजर का थर्मो स्टेट जो है वो मुझूद है यहां पर इसका कॉनेक्शन आपको मैं बताऊंगा इसके पांच स्टेटिजर के दो जो वाइड कलर के हैं वो तो नौर्मली इसके अर्फिंग पॉइंट है और बाकी किस चीज़ के लिए हैं और इसके प्नेक्शन आपने कैसे करने हैं बहुत यह असान कंपनी ने भी कर दिया है थर्मो स्टेट ने इसके ओपर ही एच लिखा हुआ है एक और L और दूसरी तरफ जो है आपको H यहां पर C और L जो है यह हमारे main connection है H पर heater वाली wire लग जाएगी H पर direct एक heater का point अटेच हो जाएगा और C और L पर जो है वहां पर हमारी L पर line यानि के face input होगी और C से हमारा compressor के लिए point जाएगा ठीक है तो वैसे C और L के बीच अगर आप change भी कर देते हैं तो कोई problem नहीं होती यह non inverter defreezer जो है उनमें भी यह thermostate लगे होगे होते है आज कल इस तरह के thermostate defreezer में आपको देखने को मिलेंगे तो यह thermostate जो है बहुत ही easy है इसे connection बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है और उपर वाले जो दो points है वो तो बिल्कुल earthing की है वो आप गर ना भी लगाएं तो system चल जाता है अगर लगा देंगे तो सिरफ आपने earthing वाले point वहाँ पर attach करने है बाकी H वाली side पर आप heater point लगा दे और line और C C और L पर आपने main wire पहुंचानी है और वहाँ से main output लेनी है वो चाहे आप C पर main पहुंचा दे चाहे L पर तो वैसे तो इन्होंने जो mention किया है वो L यानि कि line और C compressor common तो ये exchange भी हो जाएं कोई problem नहीं और simple रहे तो भी कोई problem same same लगा देंगे तो भी ठीक है तो ये चोटी सी वीडियो थी उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंदा ही होगी और इसमें ये चोटी सी information आपको समझ में आ गई होगी और कुछ thermostat में तो सिरफ दो ही point होते हैं तो उसमें तो बिल्कुल ही टेंशन लेने की जूद नहीं आप जो उनसा मर्जे point आगे पीछे भी कर सकते हैं